दोस्तों, R Maurya चैनल में आपका स्वागत है और आज मैं बहुत ही अलग ढंग का वीडियो लेकर आई हूँ और ये हमारी फीमेल जितने भी दोस्त हैं उनके लिए बहुत ही स्पेशल है। दोस्तों, पीरियड यानी माहवारी के दौरान जो असहनीय पीड़ा होती है पेट में, पैर में, जिसको मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स कहते हैं, तो इससे बहुत लोग बहुत परेशान होते हैं और बहुत लोग को ज़रूरत पड़ जाती है हॉस्पिटल में जाने की या टैबलेट्स खाने की। दोस्तों, मैं बता दूं कि टैबलेट बहुत ज़्यादा यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे बहुत दुष्प्रभाव पड़ता है और जो हार्मोनल डिसबैलेंस है वो हो जाते हैं और पीरियड का अनियमित हो जाना, इसका प्रभाव इसके द्वारा पड़ जाता है और बाद में चलकर बहुत सारी बीमारियां जैसे कि आ, अगर ओवेरियन सिस्ट देखा जाए तो काफ़ी मामलों में इसका कारण मिल जाता है कि बहुत ज़्यादा मेडिसिन का सेवन करने से इसका जो है टॉक्सिसिटी के कारण भी होता है। और बहुत ज़्यादा अगर जो लोग इसको टैबलेट्स को खाते हैं, परहेज नहीं करते, तो दोस्तों ये बहुत बड़ी बीमारियों का कारण भी बन जाता है, जैसे कि कैंसर वगैरह वगैरह। अब जान लेते हैं कि आखिर ये दर्द होता क्यों है। तो ये जो मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स होते हैं, जो ऐंठन होते हैं पैर में, तो ये कारण आप जानते हैं कि जब भी पीरियड का आना होता है उस समय बहुत सारे टिश्यूज़ का फटन होता है और इनका क्षरण होता है, तो कहीं पर भी इस तरह की प्रॉब्लम फटान या कहीं पर इंजर्ड कोई भी टिश्यू या सेल होता है तो वहाँ पे पेन होना, स्वेलिंग का होना लाजमी है। दोस्तों, इसमें पेट में गैस जैसा रहेगा या पेट कहीं ना कहीं सख्त हो जाएगा, फूला रहेगा, पेट के निचले भाग में बहुत असहनीय पीड़ा होती है, कमर में पीड़ा होती है, पीठ के ऊपरी भाग में बहुत ही दर्द होता है, पैर में बहुत ऐंठन और दर्द होता है। बहुत सारी माँ बहनों को तो बुखार तक आ जाता है, उल्टियाँ होने लगती हैं। तो दोस्तों, ऐसे में घबराना नहीं चाहिए और बहुत परेशान होकर दवा नहीं खाना चाहिए। थोड़ा सा आपको अपने घरेलू चीज़ों के बारे में सोचना, आपके घर में सारी चीज़ें रहती हैं, अगर आप इसका सही इस्तेमाल कर लेते हैं तो इससे बिल्कुल निजात पा जाएंगे और कोई भी खतरा होने का चांस होगा ही नहीं, साइड इफ़ेक्ट होगा नहीं। दोस्तों, मैं बता दूं कि इसके लिए आप कुछ जो बहुत ही स्पेशल मैं ट्रीटमेंट बता रही हूँ, आप घर में कर सकते हैं। पहली चीज़ है कि आप सिकाई कर लें। मैंने इसका वीडियो बना कर दिया, हॉट वाटर बॉटल से आप सिकाई कर लें या आप उसका गोल बना करके आप गरम सेक ले लें, या तो फिर किसी भी चीज़ में पोटली बनाकर आप सिकाई ले लें। दूसरी चीज़ है, नहाते समय गर्म पानी का यूज़ करें, उसमें नमक या फिटकरी का यूज़ करें, उससे भी हो जाएगा। तीसरी चीज़ है दोस्तों कि गर्म चीज़ ही इस्तेमाल करिए। आप अगर सौंफ का अर्क पीते हैं, अगर जैसे ये आप ब्लैक टी बनाते हैं बिल्कुल वैसे बना लीजिए, उसमें सौंफ डालकर और दो बार पीजिए, बहुत ही आराम उससे मिलता है। आप अगर अदरक के पेस्ट को इस्तेमाल करते हैं या उसके अर्क को इस्तेमाल करते हैं, उसमें थोड़ा सा शहद मिला लें और उसको आप अच्छी तरह से थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में बना लें, फिर दो बार ले लें, बहुत ही आराम होता है। दोस्तों पपीता का तो आप जानते हैं कि चाहे वो प्रेगनेंसी हो, चाहे वो डिलीवरी हो, चाहे वो कोई बीमारी हो या पीरियड से संबंधी कोई भी परेशानी हो, उसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो यहाँ पर ये जो आ, पपीता होता है, जो पका हुआ पपीता बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अगर पपीते का सेवन किया जाए, कहते हैं कि papaya is very beneficial for menstrual pain. तो अगर इसका यूज़ करा जाए तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इसमें आप जानते हैं क्या होता है, एक तो भरपूर आयरन होता है, कैरोटीन होता है, विटामिन ए होती है, कैल्शियम होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं जो उस समय बहुत ही ज़रूरी होता है। तो आप इसको भी खा सकते हैं, दो बार तीन बार खा सकते हैं, आप जो जितना खा सकते हैं, इसका कोई ऐसा नहीं है कि एक अमाउंट हो। और जो अगली चीज़ मैं बताने जा रही हूँ वो आप सोते समय पैर के नीचे अगर तकिया रखते हैं तो इससे बहुत आराम होता है और दर्द में कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और कुछ आपको नॉलेजफुल आपको बातें बताया हो तो प्लीज़ आप इसको पूरा देखें और इसको फॉलो करें, ऐसा करें, करके देखें दोस्तों, बहुत फ़ायदा होगा। आप दवाओं के चक्कर में पड़े रहते हैं, मैं बार-बार कहती हूँ इसका बहुत ही साइड इफ़ेक्ट है। कुछ करिए, आपके लिए बहुत फ़ायदा मंद, बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा और आप इससे और पीड़ा से निजात पाएंगे। दोस्तों इसी के साथ R Maurya चैनल को अगर अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी बहुत सारी वीडियो मैं लेकर आती रहती हूँ। आगे भी मैं आपके सेवा में हमेशा ऐसी वीडियो लेकर आऊँगी। तो दोस्तों इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन इसके पहले आप शेयर भी कर दीजिए, लाइक भी कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।